नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएसटीसी और Ptet एग्जाम 2020 के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपोर्टेंट 50 क्वेश्चंस के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो वीडियो को स्टार्ट करें, इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन बना हुआ है उसे भी प्रेस कर दे ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान में सर्वप्रथम किस राज्य या रियासत में मराठों का प्रवेश हुआ था? बताइए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस रियासत में सबसे पहले मराठों का प्रवेश हुआ था राजस्थान में? तो आपको याद रखना है बूंदी रियासत में मराठों का प्रवेश हुआ था। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हुरडा सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? बताइए दोस्तों, हुरडा सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? तो मित्रों ये आयोजित हुआ था 17 जुलाई 1734 में। इसका ऑप्शन ए राइट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेट है, ये एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है, तो आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों ये जो हुरडा स्थान है ये भीलवाड़ा जिले में, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर का जीरो पॉइंट निम्न में से किस स्थान पर है? ध्यान देना, जीरो पॉइंट है इंदिरा गांधी नहर का, वो है मित्रों मोहनगढ़, जो कि जैसलमेर में है। इसका ऑप्शन बी राइट है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना का अंतिम छोर कौन सा है, तो आपको ध्यान रखना है गडरा रोड। ये जो गडरा रोड स्थान है मित्रों यह बाड़मेर में, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ दुर्ग की आकृति किसके समान है? बताइए मित्रों, चित्तौड़गढ़ जो दुर्ग है इसकी आकृति है मित्रों घोड़े की नाल के समान। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। और आपको ध्यान रखना है चित्तौड़गढ़ दुर्ग मेसा के पठार पर स्थित है, इसका निर्माण चित्रांग मौर्य ने करवाया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, शाहबाद बारह का किला किस पहाड़ी पर निर्मित है? शाहबाद बारह का किला बामती पहाड़ी पर निर्मित है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये ध्यान रखना है। साथ में याद रखें मानी दमदमा पहाड़ी पर बयाना किला स्थित है, चिड़ियाटुप की पहाड़ी पर जोधपुर का मेहरानगढ़ दुर्ग स्थित है और त्रिकुट पहाड़ी पर जैसलमेर का किला स्थित है। ये भी आपको ध्यान रखना है। मित्रों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। अगला क्वेश्चन है, अजमेर में अढ़ाई दिन का झोंपड़ा किसने बनवाया? बताइए दोस्तों, ये जो अढ़ाई दिन का झोंपड़ा है अजमेर में स्थित है, इसका निर्माण करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए सातवां क्वेश्चन है, पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र उद्यत किए गए हैं।
तो मित्रों ये किए गए भगवान कृष्ण के जीवन से, इसका ऑप्शन ए राइट है। यह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। चलिए आठवां क्वेश्चन है, पिछवाई कला से संबंधित महिला कलाकार इनमें से कौन सी है? आपको बताना है पिछवाई कला, इससे संबंधित महिला कलाकार का नाम। ऑप्शन आपके सामने ध्यानपूर्वक देखिए फिर इसका जवाब दीजिए। तो मित्रों पिछवाई कला से संबंधित महिला कलाकार का नाम है कमला इलायची। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, श्रीमती वसुंधरा राजे पहली बार कब मुख्यमंत्री बनी? आप सभी को पता है राजस्थान की जो प्रथम महिला मुख्यमंत्री है उनका नाम है श्रीमती वसुंधरा राजे। ये प्रथम बार मुख्यमंत्री बनी थी 2003 से 2008 के बीच में। इसका डी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये ध्यान रखना है। चलिए दसवां क्वेश्चन है, संत दादू व उनके शिष्यों की रचना किस भाषा में लिखी गई है? संत दादू व उनके शिष्यों की जो रचनाएं हैं वो ढूंढाड़ी भाषा में लिखी गई है। इसका सी ऑप्शन राइट है। संत दादू को राजस्थान का कबीर कहा जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको ये याद रखना है। चलिए ग्यारहवां क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी में किसने दादू को अकबर से मिलवाया? संत दादू से अकबर की जो भेंट हुई थी वो हुई थी फतेहपुर सीकरी में, और किन्होंने मिलवाया था? भगवंत दास ने। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है, भगवंत दास। चलिए अगला क्वेश्चन है, दादू पंथ से संबंधित सत्संग स्थल कहलाता है। बताइए दोस्तों, दादू पंथ से संबंधित सत्संग स्थल अलख द्रीबा कहलाता है। इसका बी ऑप्शन राइट है, अलख द्रीबा। ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया तो आपको याद रखना है। चलिए तेरहवां क्वेश्चन है, राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? बताइए दोस्तों, करंट जीके से संबंधित ये क्वेश्चन है। आरसीए राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के वर्तमान में अध्यक्ष है मित्रों वैभव गहलोत, जो कि अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री है, इनके पुत्र है। ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राजस्थान में कौन सी रियासत नहीं थी? संयुक्त राजस्थान में कौन सी रियासत नहीं थी? तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है, जोधपुर जो रियासत है ये संयुक्त राजस्थान में नहीं थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री से अलंकृत जयपुर के डॉक्टर प्रमोद करण सेठी ने किसका निर्माण किया? पीके सेठी या प्रमोद करण सेठी ने बनावटी पैर का निर्माण किया था। इसका ऑप्शन ए राइट है, जिसे कृत्रिम फुट के नाम से भी जाना जाता है, यह आपको ध्यान रखना है। चलिए सोलहवां क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में पुरुष जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? बताइए मित्रों, जो जनगणना 2011 है इसके अनुसार राजस्थान में पुरुष जनसंख्या का प्रतिशत है वो है मित्रों इक्यावन पॉइंट एट छह प्रतिशत। इसका ऑप्शन ए राइट है, इक्यावन पॉइंट छियासी प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध में बाबर ने किस पद्धति का प्रयोग किया था? बताइए दोस्तों, खानवा का युद्ध राणा सांगा और बाबर के मध्य हुआ था। इसमें राणा सांगा के खिलाफ बाबर ने किस पद्धति का प्रयोग किया था? तो मित्रों तुलगमा पद्धति का प्रयोग किया था। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए अठारहवां क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध में राणा सांगा के घायल होने के पश्चात राजचिन्ह किसने धारण किया था? खानवा के युद्ध में जब राणा सांगा घायल हो जाते हैं तो मित्रों घायल होने के पश्चात राजचिन्ह जाला अज्जा ने धारण किया था। इसका बी ऑप्शन राइट है। ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। साथ में आपको बता दूं हल्दी घाटी का युद्ध है, इस युद्ध में जब महाराणा प्रताप घायल हो जाते हैं तो इनका राजचिन्ह धारण किया था जाला बिंदा ने, यह भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में तमाशा परंपरा कहाँ की प्रसिद्ध कला है? तमाशा परंपरा कहाँ की प्रसिद्ध कला है? तो ये प्रसिद्ध है मित्रों जयपुर की, इसका ऑप्शन ए राइट है। मित्रों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। चलिए अगला क्वेश्चन है, शेखावाटी ख्याल का जनक है। बताइए मित्रों शेखावाटी ख्याल का जनक कौन है? तो इसका डी ऑप्शन राइट है, नानूराम शेखावाटी ख्याल का जनक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बीकानेरी ख्याल का जनक कौन है? बताइए मित्रों बीकानेरी ख्याल का जनक कौन है? तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है, मोतीलाल बीकानेरी ख्याल का जनक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भीलवाड़ा जिले की श्रीलाल जोशी ने किस कला को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दी? श्रीलाल जोशी किस जिले के हैं? भीलवाड़ा जिले के। इन्होंने किस कला को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दी थी? तो फड़ चित्रकला को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दी थी, इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए तेईसवां क्वेश्चन है, देश की पहली महिला फड़ चितेरी कौन थी? देश की प्रथम महिला फड़ चितेरी, तो मित्रों उनका नाम है पार्वती जोशी। इसका सी ऑप्शन राइट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है तो आपको ध्यान रखना है। देश की प्रथम महिला फड़ चितेरी पार्वती जोशी है। अगला क्वेश्चन है, रामदेव जी की फड़ का वाचन किनके द्वारा किया जाता है? रामदेव जी की फड़ का वाचन किया जाता है मित्रों कामड़ जाति की भोपे द्वारा। कामड़ जाति के जो भोपे होते हैं इनके द्वारा रामदेव जी की फड़ का वाचन किया जाता है। इसका बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है पच्चीसवां, निम्न में से कौन सा नृत्य व्यावसायिक नृत्य नहीं है? ध्यान देना, व्यावसायिक नृत्य नहीं है ये आपको बताना है। भवाई नृत्य, तेरह ताली नृत्य, कच्ची घोड़ी नृत्य, ये जो तीन नृत्य मित्रों ये व्यावसायिक नृत्य है। गुड़ला नृत्य ये व्यावसायिक नृत्य नहीं है। इसका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, जैसलमेर जिले में किस प्रकार की जलवायु है? तो मित्रों जैसलमेर जिले में बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु है, इसका ऑप्शन ए राइट है।
चलिए सत्ताईसवां क्वेश्चन है, जिस क्षेत्र में नौटंकी सर्वाधिक लोकप्रिय है वह है, बताइए मित्रों ये जो नौटंकी है किस क्षेत्र में सर्वाधिक लोकप्रिय है? तो मित्रों ये है भरतपुर में, इसका डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, राणा सांगा ने खातौली के युद्ध में किसको पराजित किया था? खातौली का जो युद्ध है मित्रों ये हुआ था 1517-18 में। इसमें राणा सांगा ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पराजित किया था। सी ऑप्शन इसका राइट है। उनतीसवां क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध में अलवर से राणा सांगा का सहयोगी कौन था? बताइए मित्रों, अलवर से राणा सांगा का जो सहयोगी था खानवा के युद्ध में वो था मित्रों हसन खां मेवाती। कौन था? हसन खां मेवाती। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। अगला क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध से पहले बाबर की तैयारियों से संबंधित सत्य कथन है। सत्य कथन बताना है बाबर की तैयारियों से संबंधित। खानवा के युद्ध से पहले की बात है मित्रों, तो ऑप्शन ए देखते हैं, बाबर ने सैनिकों के ऊपर से तमगा कर हटाया, ये भी सत्य कथन है। शराब न पीने की कसम खाई, खानवा के युद्ध से पहले बाबर ने शराब न पीने की कसम खाई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी सत्य कथन है। युद्ध को जिहाद यानी कि धर्म युद्ध की संज्ञा दी थी, तो जो खानवा का युद्ध है इसे बाबर ने जिहाद घोषित किया था, ये भी सत्य कथन है। तो इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, सभी कथन सत्य है। चलिए इकतीसवां क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध में बाबर के तोपची कौन थे? तो मित्रों खानवा का जो युद्ध है इसमें बाबर के जो तोपची थे वो थे मुस्तफ़ा रूमी और उस्ताद अली। मुस्तफ़ा रूमी, उस्ताद अली, इसका सी ऑप्शन राइट है, ए व बी दोनों। चलिए बत्तीसवां क्वेश्चन है, राज्य के पुनर्गठन के बाद राज्य में जिले थे। बताइए मित्रों, राज्य के पुनर्गठन के बाद राज्य में जो जिले थे वो थे 26, इसका ऑप्शन बी राइट है। और 26वां जिला कौन सा था? अजमेर। 1 नवंबर 1956 को 26वां जिला अजमेर बना था। प्रेजेंट टाइम में 33 जिले हैं और 33वां जिला है प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ का गठन हुआ था 26 जनवरी 2008 को, वसुंधरा राजे सरकार के समय यह गठन हुआ था, यह आपको ध्यान रखना है। चलिए तैंतीसवां क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है उनका नाम है कंवर सेन। इसका डी ऑप्शन राइट है। और मित्रों ये जो इंदिरा गांधी नहर है इसका पूर्व का नाम है राजस्थान नहर, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है इंदिरा गांधी नहर परियोजना का पूर्व का नाम क्या है, तो आपको ध्यान रखना है राजस्थान नहर। इंदिरा गांधी नहर नाम कब किया गया राजस्थान नहर का, तो आपको ध्यान रखना है 3 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को। कब किया गया था? 3 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को। चलिए चौंतीसवां क्वेश्चन है, कान्हड़दे प्रबंध का रचयिता कौन है?
कानड़दे प्रबंध का रचयिता है मित्रों पद्मनाभ। इसका बी ऑप्शन राइट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है, तो आपको ये ध्यान रखना है। कानड़दे प्रबंध का रचयिता है पद्मनाभ। अगला क्वेश्चन है पैंतीसवां, निम्नलिखित में से किसने 1950-51 में कालीबंगा की पहचान की? कालीबंगा, काले रंग की चूड़ियां, हनुमानगढ़ जिले में स्थित सभ्यता स्थल है ये, और 1950-51 में इसकी पहचान की थी अमलानंद घोष ने। इसका ऑप्शन ए राइट है, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों साथ में याद रखें जो कालीबंगा सभ्यता है, यहाँ पर जो उत्खनन कार्य हुआ था 1961 से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर के मध्य हुआ था बीबी लाल एवं बीके थापर के द्वारा, ये भी आपको याद रखना है। चलिए छत्तीसवां क्वेश्चन है, तरुण राजस्थान समाचार पत्र के व्यवस्थापक कौन थे? तरुण राजस्थान समाचार पत्र के जो व्यवस्थापक थे उनका नाम है जय नारायण व्यास। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है, जय नारायण व्यास। चलिए अगला क्वेश्चन है, अलवर नगर के संस्थापक थे। अलवर नगर के संस्थापक कर्ता कौन थे? राव प्रताप सिंह। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के जिलों में सर्वाधिक लिंगानुपात एवं न्यूनतम लिंगानुपात क्रमशः कितना है? तो बात करें सर्वाधिक लिंगानुपात राजस्थान का जो जिला है उसका नाम है डूंगरपुर, कितना है? नौ सौ चौरानवे, ये आपको ध्यान रखना है। और न्यूनतम लिंगानुपात है धौलपुर जिले का, कितना है? आठ सौ छियालीस, इसका सी ऑप्शन राइट है हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शहर पाकिस्तानी सीमा के निकट है? बताइए मित्रों, इनमें से कौन सा शहर पाकिस्तानी सीमा के निकट है? तो मित्रों निकट है गंगानगर जिला, इसका बी ऑप्शन राइट है। और दूर है मित्रों इनमें से अगर बात करें तो वो है बीकानेर, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से पाकिस्तान के किस जिले की सीमा राजस्थान के साथ सर्वाधिक लगती है? इनमें से पाकिस्तान के किस जिले की सीमा राजस्थान के साथ सर्वाधिक लगती है? तो इसका सी ऑप्शन राइट है बहावलपुर, इस जिले की सीमा राजस्थान के साथ सर्वाधिक लगती है। खैरपुर की सर्वाधिक कम, सॉरी दोस्तों, जो खैरपुर जिला है पाकिस्तान का, इसकी राजस्थान के साथ सबसे कम सीमा लगती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर तथा धौलपुर के मध्य स्थानीय समय में कितना अंतर दिखाई देता है? जैसलमेर तथा धौलपुर के मध्य मित्रों स्थानीय समय में 30 मिनट का अंतर दिखाई देता है, इसका ऑप्शन ए राइट है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, मिर्जा इस्माइल का संबंध है। बताइए मित्रों, मिर्जा इस्माइल इनका किस रियासत से संबंध है? जयपुर रियासत, जयपुर रियासत से है, इसका ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भरतपुर को राज्य का सातवां संभाग बनाने की अधिसूचना कब जारी की गई? आप सभी को पता है राजस्थान में सात संभाग है और सातवां संभाग कौन सा है? भरतपुर। इसको सातवां संभाग बनाने की जो अधिसूचना जारी की गई थी वो की गई थी चार जून 2005 को। इसका ऑप्शन ए राइट है। भरतपुर संभाग में चार जिले, ये भी आपको ध्यान रखना है। एक तो भरतपुर, दूसरा सवाई माधोपुर, तीसरा धौलपुर, चौथा करौली, ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संभागीय व्यवस्था किसने शुरू की थी? अगर बात करें सर्वप्रथम जो संभागीय व्यवस्था शुरू की थी वो की थी हीरालाल शास्त्री ने। इसका डी ऑप्शन राइट है। और दोस्तों संभागीय व्यवस्था बंद किसने की थी? मोहनलाल सुखाड़िया ने बंद की थी। पुनः संभागीय व्यवस्था शुरू किसने की थी? हरिदेव जोशी ने। ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत में किसके शासनकाल में आए थे? तो मित्रों ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत में पृथ्वीराज चौहान तृतीय के शासनकाल में आए थे। इसका सी ऑप्शन राइट है। छियालीसवां क्वेश्चन है, बड़ी मात्रा में मालव सिक्के व आहत मुद्राएं कहां से प्राप्त हुई है? तो मालव सिक्के व आहत मुद्राएं ये प्राप्त हुई है नगर से। इसका बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर नहर खां की मीनार स्थित है? तो मित्रों नहर खां की मीनार स्थित है कोटा में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अड़तालीसवां क्वेश्चन है, चित्तौड़ का नाम खिजराबाद किस मुगल शासक ने रखा था? बताइए मित्रों, चित्तौड़ का नाम खिजराबाद किस शासक ने रखा था, ये आपको ध्यान रखने। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है, अलाउद्दीन खिलजी ने रखा था चित्तौड़ का नाम खिजराबाद। ये मुगल नहीं है, यहाँ पर गलत हो गया, मिसप्रिंट हो गया, आपको ध्यान रखना है। चित्तौड़गढ़ का जो नाम है खिजराबाद, ये अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा रखा गया था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के करौली में किस राजवंश का शासन कायम था? तो मित्रों करौली में यादव राजवंश का शासन कायम था, इसका डी ऑप्शन राइट है। और आज का अंतिम क्वेश्चन है, दिलवाड़ा में आदिनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो मित्रों दिलवाड़ा में आदिनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था विमल शाह ने। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। तो दोस्तों आपसे मोस्ट इंपोर्टेंट 50 क्वेश्चंस पूछे गए, इन 50 क्वेश्चंस में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं यह कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा। साथ ही दोस्तों आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसे जरूर ज्वाइन करें और मेरे साथ जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिले जाएगा। चलिए अब बात करते हैं लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, रणकपुर का प्रसिद्ध जैन मंदिर किस जिले में स्थित है? तो मित्रों इसका बी ऑप्शन राइट था, पाली जिले में रणकपुर का प्रसिद्ध जैन मंदिर स्थित है। आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। आपको पुनः कहता हूं क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दिया करो। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ the day के बारे में। आज का क्वेश्चन है, सांगा की छतरी मांडलगढ़ भीलवाड़ा में स्थित है। यह यह छतरी किसने बनवाई थी यह आपको बताना है, यानी कि सांगा की छतरी किसने बनवाई थी। ऑप्शन आपके सामने राणा कुंभा, महाराणा प्रताप, उदय सिंह, अशोक परमार। तो इसका जवाब आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।